पुराने जमाने में अमीर और राजा महाराजा लोग अपने मनरंजन के लिए जंगल में शिकार पर जाते थे हमारे बॉलिवर्ड में भी कुछ लोग ऐसे शौक रखते हैं खेर अब ये खेल तो गैर कानूनी है 2013 में आई अमेरिकन ट्रिलर मॉवी दड़ फ्रोजन ग्राउन्ड कुछ ऐसी ही शिकार का केल को उदर शाता है लेकिन शिकार जानवरों का नहीं इंसानों का आप कहेंगे इस इंसानों द्वराई इंसानों का फिकार तो मोवी या कालपनिक कहानियों में हो सकता है असल जिन्दगी में नहीं रुखिए निकोलस केज का The Frozen Ground असल जिन्दगी के सीरिल किलर से प्रेरी थे यकीन करना मुश्किल है लेकिन ही बिल्कुल साच है असल जिन्दगी का ये पागल खुनी है रॉबर्ट हांसन 1970 के दशक में रॉबर्ट हांसन जिसे बुचर बेकर के नाम भी भी जहा जाता है कालपनिक कहानी को पूरे दशक बर की वास्ता एक पर बदल दिया हांसन ने शहर में अपने अच्छी रेपुटेशन बनाई रखी थी लेकिन अलास्का के जंगलों में वो जंगली जानवर से भी बत्तर था 1970 से 1980 के शुरुवात तक हांसन वेश्याओं को और विदेशी डांसरों को अपना निशाना बनाया उनका अपारण करके अलास्का के जंगलों में खुला छोड़ देता था ताकि जान बचा कर बाग रही लड़कियों को जानवरों की तरह शिकार कर सके यह है बुचर बेकर सेल किल्ल स्टोरी 15 फरवरी 1949 को अमेरिका के लोवा के इस्टर विले में डेनमाक मूल के परिवार में रॉबर्ट क्रिश्चिन हांसन का जनम होता है पिता बेकर दे और एक बेकरी चलाते थे रॉबर्ट भी अपने पिता के बेकरी में हाथ बढ़ने लगता है हांसन काफी शर्मिला लडगा था वो हकला कर बोलता था और उसे गंबीर रूप से मुहासों के शिकायत थी मुहासों की वज़ा से उसके चेहरे का एक हिस्सा हमेशा के लिए दागदार हो गया स्कूल में हकलाता हुआ और जेरेफर मुहासों के दागवलल हंसेन को कोई लड़की भाव नहीं देती थी इस वज़े से हंसेन उनसे लफरत करते हुए और कुरूर पतिशोद लेने के कलपनों को पालते हुए बड़ा हुआ बड़ा हुता हांसेन चूपचा पर अकेला होता गया और पीता के दबंग सुभाव के करण वो घर से भी दूर भागने लगता है उसने शिकार और तीरंदाजी दोनों का अभ्यास करना शुरू किया वो अपना जाहता समय उनी पर निकालता था 1997 को हांसेन उनाटर स्टेट आर्मी रिजर्व में भरती होता है बाद में लोवा के पोकाहंटरस में पुलिस अकेड़मी में असिस्टेंट डिली इंस्ट्रक्टर के तौर पर काम कर ले लगता है वही एक लड़की से उसकी मुलाकात होती और 1960 में हांसेन उस लड़की से शादी कर लेता है हांसेन स्कूल में अपने साथ हुई दुर्वयवहार का पित शोद लेने का प्लैन बनाता है साथ डिसमबर 1960 को 21 साल का हांसेन बेकरी का एक लवरकर के मदद से स्कूल बस गरेज में आग लगा देता है जब बेकरी वरकर ने इस बारे में पुलिस को बताया तो हांसेन को गिरफतार कर लिया गया हांसेन को 3 सल का स्गा हुआ इसी दौरन उसकी पत्नी ने उसे तलाग दे दिया हांसेन को 20 महेने बाद जेल से रीहा कर दिया गया उसके बाद हांसेन चोटी मोटी चोरी के इल्जाम में कुछ और बार जेल गया और εκस्तानिय मेला से उसने दूसरी शादी भी कर लिया 1967 को हंसेन अमेरिका से अलास्का का एंकरेज में आकर बसता है एक चोटे सी समधाई में अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ रहने लगता है हंसेन को एंकरेज के लोग बहुत पसंद करते थे उसने एक चोटी बेकरी भी खुली पहर के लोग एक हसमुक पारिवारिक बेकर के मुकोटे में चुपा हैवान को नहीं देख पाए 1972 में हंसेन को दो बार गिरफ्तार कर लिया गया पहले एक हाउस वाइफ के साथ बलत करके कोशिश के लिए दूसरी बार एक वेश्या के बलत करके लिए आपसी सोदे के बाद उसे 5 साल का सज़ा सुनाया गया 6 माईने बाद उसे रिहा कर दिया गया हांसेन की हत्या की होड 1973 को शुरू हुआ पूरे 10 साल बाद 1983 को एक ट्रक ट्रेवर को 17 साल की सिंडी पॉलसन नाम की एक लड़की उस आदमी ने उसे घर ले गया और पॉलसन ने में कुट्टे का पट्टा बंद कर रखा उस आदमी ने पॉलसन के उसाथ लगा तर बलत कर और पैसे मांगने लगी उसका एक दोस्त की कहानी में हामी बरता है और हांसिन को छोड़ दिया जाता है इदर अलास्का स्टेट ट्रॉपर्स को यकीन था कि एक संकी सीर्टिलर इलाके में खुला गुम रहा है क्योंकि कई वेश्या यह और डांसर्स गायब हो गए तो ट्रॉ एजेंट जॉन डगलस भी शामिल थे जिनकी क्रिमिनल प्रोफाइलिंग काफी मददगार साबित हुआ डगलस ने केस के डिटेल्स और बरामत लाशों पर लगी चोटों के आदर पर कुनी का साइकलोजिकल प्रोफाइल बनाया उन्होंने अनुमान लगाया कि हत्यारा कम आत्मविश्वास वाला एक अनुभवी शिकारी है और लड़कियों से रिजेक्ट किया हुआ इत्यास वाला और उसके हकलाने की भी संभावना बताया पुलिस को पहले हांसेन पर पूरा शक था अब डगलस की प्रोफाइल में भी बिल्कुल फिट बैठता था इतना ही नहीं हांसेन के पास मातनस का सुजितना गाटी में एक बुश प्लेन और कैबिन भी था पुलिस ने हांसेन के विमान कार और घरों की तलाशी लिये कोई नहीं जानता था कि इस शिकारी ने एक अलग तरीकी के टोफी भी कलेक कर रखी थी हांसें जायतर आंकरेश के आसपास के वेश्यां और डैंसर्स को अपने निशाना बनाता था वह उनका अफरण करके उन्हें अपने विमान में अलासका के जाडियों में अपने कैबिन म लाता था वहां वो उन लड़कियों का लगातार बलत कर करता था और उन्हें यात नहीं देता था जंगल में नीक नदी के किनारे हांसें लड़कियों को खुला छोड़ देता था एक पल के लिए उन लड़कियों को उम्मीद मिलती थी कि उनका जान शायद बच सकती है फि हांसेन जंगली जानवरों की तरह गोली मार कर उनका शिकार करता था हांसेन के गर की तलाशी की दौरन पुलिस को एक एविएशन मैप मिला जिसमें चोटे एक्स बनाये हुए थे जो हांसेन की पीडितों की हत्या और उनको दफनाई हुई जगाओं को दर्शाते थे जो शौ पुलिस को मिले थे वो मैप के कुछ एकसे मेल खा रहे थे मैप में 24 एकस थे 27 के पास प्रीस गहनों का डेर भी मिला यह और नहें हंसेन अपने शिकार की ट्रोफी की तरह अपने पास रखा था 1984 को सबूतों के सामने हांसेन ने पारा साल की आवदी में 17 हत्या और 30 अलग अवरतों के सथ बलातकार की बात कबूला रॉबर्ट हांसेन को 461 साल का सदा सुनाय गया उसे अलास्का के सेवाड के स्प्रिंग क्रीक एरेक्शन सेंटर में ख्याद रखा गया 2014 को रॉबर्ट हांसेन के मुट्यू हो गई